सो गाइज कैसे हैं आप सब आज हम बात करेंगे एंडोड डिवाइसे की सीक्योर्टी पेश अपडेट्स पर असल में जब ही हमें अपने स्मार्टफ़न में कोई नया अपडेट मिलता है सीक्योर्टी पेश को लेकर तो हम सोचते हैं कि यार ये सही है ये जो brand है हमें regular security page updates दे रहा है device बिलकुल safe and secure है तो फिकर करने की क्या जरूरत है लेकिन असल में ऐसा नहीं होता है आप में से most of users नहीं जानते होंगे कि हमें जो security page updates मिलती है और उनमें से काफी सारी updates वो भी फेक होती है अच्छे हैं कौन से brands बूरे हैं और कैसे आप पता लगा सकते हैं कि आपको security page जो मिला है वो real है या fake है दोस्तों भी हाली में Android devices की security page updates को लेकर SRL ने एक report release की है SRL में काफी बड़ी security research lab है जिन्नोंने लगबग 2 साल तक Android devices की जो security page updates है उनके ओपर research किया और यह जो research लगबग 1200 यानि कि 1200 Android devices के उपर perform की गई और guys SRL का कहना है कि कुछ तो जो Chinese smartphone brands है कुछ जो छोटकी मूटकी brands है चीप brands है वो तो ऐसे हैं कि अपने devices के लिए security page updates को release भी नहीं करते हैं जैसा कि हमने काफी सारे smart phones के साथ में देखा है और कुछ brands ऐसे हैं कि अगर कोई critical security issue हो तब भी वो updates release तो करते हैं लेकिन काफी delay से release करते हैं लेकिन guys यहाँ पे कुछ smartphone brands ऐसे भी हैं जो कि सिर्फ अपनी marketing के लिए हमें लगबग हर मेने security page updates देते हैं और सिर्फ हमारी device की जो security page वाली dates है उनको update कर देते हैं यानि कि device की security को किस भी तरह से improve नहीं कियाता है नहीं को security page मिला होता है सिर्फ उन dates को update कर दिया जाता है ताकि customers को ऐसा लगे कि उनको security page updates मिल रही है तो यह सबसे बुरी चीज है मेरे ख्याल से और guys यहाँ पर बात करें अपने security page updates को लेकर सबसे अच्छे smartphone brands की तो नाम आता है Samsung, Sony और Google का यह जो तिनों smartphone brands है अपने security page updates को लेकर सबसे honest है और सबसे ज़्यादा security page इन्होंने ही release की है अपने devices के लिए और यहाँ पर updates को लेकर जो सबसे honest device है वह है Samsung का J5 2016 यानि कि इस device को जिस security page पे रखा गया है इसकी जो dates है वह भी उसके according है यानि कि इसको किसी भी तरह की कोई fake update नहीं मिली है और guys जो Samsung का ही J3 2016 है उसकी security page updates में से 12 pages को Samsung ने miss कर दिया था जिन में से 2 काफि क्रेटिकल भी थे तो guys आगे अगर अपने बात करें उस smartphone brands की जो की updates के मामले में सबसे अच्छे हैं और सबसे बुरे हैं तो आपको अपनी screen के उपर एक chart दिखाए देरा जो कि आपको बताएगा कि कौन से smartphone brands कितनी update pages को miss कर देते हैं तो सबसे बिले नाम आता है Google, Sony और Samsung का यह लगबग एक page को miss करते हैं अपनी update में इसके अलावा जो Xiaomi, OnePlus और Nokia है एक से लेकर तीन pages को यह miss कर देते हैं अपनी security page update में इसके अलावा जो HTC, Huawei, LG और Motorola है वो लगबग तीन से लेकर 4 pages को miss करते हैं अपनी security page update में और सबसे जो worst performer है वो यहाँ पर TCL और JT है जो कि 4 plus यानि 4 से भी जाद updates को miss कर देते हैं कापी सारे smartphone brands इस list में सामिल नहीं है लेकिन guys आपको explain करने के लिए यही काफी है मेरे ख्याल से लेकिन guys यहाँ पर जो गलती है वो सिर्फ smartphone brands की नहीं है साथ में जो chip manufacturer जिसने आपकी phone का processor बनाया है उनकी भी उतनी ही गलती है क्योंकि अगर वो आपकी smartphone brand के लिए कोई pages तयार नहीं करेंगे तो आपका जो smartphone brand है आपका जो OEM है वो आपके लिए updates release नहीं कर पाएगा नहीं कि Samsung का जो Exynos processor आते हैं वो इस मामले में सबसे बहतर है सबसे जदा updates नहीं की तरफ से release की जाती है उसके बाद में नाम आता है Qualcomm का जो की 1.1% chances में ही updates मिस करते हैं इसके बाद में जो नाम आता है वो high silicon का यानि की जो Huawei और Honor के फॉन में आपको clean processor देखने को मिलते हैं उनका जो की 1.9% chances में जो updates है जो पेसे से उनको miss करते हैं और साथ में जो सबसे वेस्ट फॉर्फरमर है वो है mediatek जो की 9.7 पेसे को miss कर जाते हैं अपनी updates में तो guys यह थे सबसे अच्छे और सबसे बुरे smartphone brands अपनी security page updates को लेकर हालनकि यहां सबसे बुरी बात मुझे यह लगी कि इस report में उन smartphone brands का और उन smartphone का नाम नहीं बताए गया जो की fake updates को release करते हैं और guys Google ने भी इस report के उपर respond किया और वो भी अब SRL के साथ में मिलकर अपनी जो Android devices की security page updates है उनको improve करना चाते हैं लेकिन guys कहीं पे आपके लिए जो fake security page updates नहीं आ रहे हैं और कहीं पे आपके device में 100 pages miss नहीं हैं अगर आप check करना चाते हैं तो SRL ने इसके लिए भी एक app को release किया है जिसका नाम है snop snitch और इस app का link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा मैंने इसको अपने जो note 5 pro है J7 2015 है J7 Prime है और में run किया था किसी विच्छा का issue नहीं देखने को मिला है अगर आप check करना चाहें तो link आपको description में मिल जाएगा मेरे कहल से ऐसका वीडियो आपको अच्छा ज़रूर लेगेगा अच्छा लागे तो इसे like और share कीजिए और मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको इसी और वीडियो दो देखनी हो तो चैनल को subscribe करके नोशन बेल को on कर लेजिए Instagram, Twitter और Facebook पे follow कर सकते हैं सभी के link भी आपको वीडियो के description में मिल जाएंगे जल्द ही मिलते हैं next वीडियो में